बहुत जरूरी है उसके लिए आपको सुबे जल्दी उठना चाहिए और अच्छे साफ सुद्रे कपड़े पहनना चाहिए खाने के व्यक्त पहले हाद धोना चाहिए हाद धोने के बाद खाना काईए उससे आपकी सहर बहुत ही अच्छी रहेगी और योगा करेंगे तो आपके सहत पर बहुत अच्छा असर पड़ेगा रोद योगा करने से आपके जो शारिक जितने भी विकार है वो सब दूर हो जाएंगे और आपकी सहत बिल्खुली ठीक रहेगी मैं अपने बच्चो को भी ऐसे ही सिखाती हूँ कि सुबे जल्दी उठकर अपना खुट का काम खुट करके पहले ब्रश करना चाहिए बाद में अपने बालों को अच्छी तरह से तेल लगा के अरकंगी करा कर साप सुद्रे कपड़े पहना कर आपकी सहत का खयाल रखना चाहिए मुझे ऐसा लगता है कि स्वच्छता रखने से ही आपकी नियत सेहत सब कुछ अच्छा रहता है कि स्वच्छता रहता है